नवादा जिले में बुधवार की सुबह तक्रिवन साधे तीन बजे कुछ नकाब पूष्ट बदमाशों ने एक यात्री बस को लूट लिया नकाब पूष्ट बदमाशों ने हत्यार के बल पर चलती बस में लूट पाटकी और फरार हो गये हत्यार से लेस्ट बदमाशों ने यात्रीों से गहने रूपे और मुवाईल सब को छिल लिया यगटना बुंदेल खंट थाना च्छेतर के साई मंदिर के पास ये बताई जा रही है जानकारी के मुताबिक बस जारकन के धनवात से बिहार शरीफ जा रही थी नवादा में कुछ यात्रीों को उतारने के लिए पार नवादा रजॉली बस स्टेंड जा रही थी इसी दौरां देवी अस्थान मंदिर के पास बदमाशों ने बस के यात्रीों से लूट पार्ट कर दी बदमाशों ने पुलिस थाने से महज 500 मीटर की दूरी पर इस घटना को अंजाम दिया और पुलिस को ख़बर तक नहीं लगी लूट पार्ट के शिकार हुए यात्रीों ने पुलिस को फोन किया लेकिन किसी ने नहीं उठाया ACP को भी फोन मिलाया गया लेकिन उन्होंने भी फोन डिसीव नहीं किया घंटों बाद सादे लिवास में कुछ पुलिस कर्मी घटना अस्तल पहुँचे तब तक अपना धी फरार हो चुके थे इससे घटना से और पुलिस की गैर जिमिदाराना विवार से यात्री काफी नराज दिखे नराज यात्रियों ने मीडिया के समक्ष पुलिस प्रशासन पर जम कर बढ़ से यात्रियों ने कहा नवादा की पुलिस गैर जिम्मेदाराना है इनसे आम लोग शुरक्षित नहीं है कैसे क्या गठी आप देखे थे आप हम देखे थे कि बस में आने उहां आपको मंदिल की पास यह जो फामना चौक से उधर मंदिल है बगल में वहें पर डिराइबर को सिफसका दिया और डिराइबर गाडी रोग दी आउगरा में दस गोल लड़कां जो था सो कटारा लिये हुआ भग गया और कटारा देखा करके कहा कि यदि तुम लोग नहीं दोगे तो गोली मार दोंगा अच्छा एक सब आप नवादा की है जी नवादा के है नवादा के हम एसपी का ट्यूटर पर बखाते है तो पुलीस लोगों की सुरच्छा देते है क्या कही है उनके नवादा सी सनुच कुमार संगम की रिपोट